हेलो, हाय, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है आज के इस, आज के दिन दूसरा वीडियो है। दोनों गुजरात से ही स्टॉक आते हैं, स्टॉक आते हैं इन द सेंस दोनों गुजरात से ही रिलेटेड है, तो कंफ्यूज मत हो जाइए। जो दूसरा स्टॉक है वो स्टॉक अभी मैं आपको चार्ट की तरफ ले चलता हूँ, उसका नाम है Gujarat Alkali and Chemical Limited. इसमें आपको दिख रहा है काफ़ी एक नैरो बॉटम बोलते हैं ना, इसमें काफ़ी सारे पैटर्न्स है और मेरा one of the favourite pattern है। तो अगर वीडियो अगर आपके पास पेशेंस है तो पेशेंस से बने रहिए, आपको काफ़ी अच्छा दिखेगा इसमें और काफ़ी सारे फॉर्मेशन है। तो फिर से मेरे कॉन्फिडेंस पे आप मत जाइए। फर्स्ट ऑफ ऑल एक बॉक्स पैटर्न हो गया आपके सामने, ठीक है। ये बॉक्स पैटर्न का हम टारगेट बाद में गिनेंगे, इसको मैं थोड़ा लाइट कर देता हूँ, आप गिनते रहिए पैटर्न कितना है इसमें। फर्स्ट ऑफ ऑल ये बॉक्स पैटर्न हो गया, इसके टारगेट हम बाद में गिनेंगे, ठीक है। तो जो लास्ट का क्लोजिंग प्राइस है इसमें तो नाइन्थ ऑफ अप्रैल का ये है four hundred and twelve rupees ninety पैसे। तो जो भी कोई स्टॉक लिया है वो स्टॉक में बने रहिए, आपको मैं ट्रेलिंग स्टॉप लॉस वगैरह जो भी है आपको डिटेल में बताऊंगा, वीडियो के एंड तक आपको समझ में आ जाएगा। तो वीडियो के आगे बढ़ने के पहले ये मेरा नया, नया यूट्यूब चैनल है, नया मतलब ऑलमोस्ट हो गया टाइम, जिस किसी को लाइक और सब्सक्राइब करना आप कर सकते हो, यूके यूएसए के रिलेटेड है। तो हम बात करेंगे अभी फिर से Gujarat Alkali and Chemical Limited. तो जैसा कि मैं आपके सामने बॉक्स बता दिया है, अगर बॉक्स को मैं यहाँ तक भी एक्सटेंड कर सकता हूँ, काफ़ी अच्छा दिख रहा है बॉक्स, ठीक है। और दूसरा है यहाँ पे है, अगर इसको फ्लैग तो नहीं बोल सकते क्योंकि ये एक्सटेंडेड हो जाएगा ये, और ये और फ्लैग का काफ़ी एकदम सीधा भी हो जाएगा। चलो एक मान के चल सकते हैं हम, ये फ्लैग हो सकता है या नहीं हो सकता है, ठीक है। इसको मैं फ्लैग का जो पोल है ब्राउन कर दिया, क्योंकि नॉर्मली फ्लैग इतना चलता है या नहीं चलता मुझे आइडिया नहीं। तो अगर हम फ्लैग बोलने से अच्छा इसको बेटर ये रहेगा कि बॉक्स बोलेंगे तो काफ़ी बेटर रहेगा। तो बॉक्स का टारगेट हमको अभी क्या गिनना है, आपको बॉक्स का बॉटम से लेके बॉक्स का टॉप गिनना है। तो बॉक्स का जो टॉप है थ्री हंड्रेड एंड एटी, मैं फिर से राउंड फिगर पकड़ रहा हूँ, और तीन सौ दस, तो आपको सत्तर रुपये जाना है। कहाँ से जाना है आपको सत्तर रुपया, राउंड फिगर पकड़ रहा हूँ, एग्जैक्ट नहीं पकड़ रहा हूँ। सत्तर रुपये आपको यहाँ से जाना है, जो है थ्री हंड्रेड एंड एटी रुपीज़। तो अगर हम सत्तर रुपये ऐड करेंगे यहाँ से तो चार सौ पचास के आसपास जाना है Gujarat Alkali और Chemicals लिमिटेड। तो जो भी कोई स्टॉक लिया है आपको स्टॉप लॉस बना के रखिए, मैं आपको बताऊंगा, और ये काफ़ी अच्छा एंट्री है, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये जिस किसी ने लिया है उसके लिए, अभी जिस किसी को लेना है वो क्या करेंगे, जो करंट मार्केट प्राइस है four hundred and twelve rupees ninety पैसे से लेके, मतलब चार सौ पंद्रह रुपये से लेके यहाँ तक आप आ सकते हो। कहाँ तक आ सकते हो मैं आपको स्टॉप लॉस बता रहा हूँ फ्रेश एंट्री के लिए। मेरा ये स्टॉप लॉस बेटर रहेगा, ये है थ्री हंड्रेड एंड थर्टी फोर, तो आप यहाँ तक भी आ सकते हो। देखो नॉर्मली ब्रेकआउट होने के बाद ये क्या होता है कैसा नहीं होता है बाद में समझेगा आपको।
ये क्या है ना, एक डिप का कोशिश है। तो जब भी आप ऐसे स्टॉक बाय करते हो, जब ये मजबूत रेंज का होता है तो आपको स्टॉप लॉस बना के रखना है। तो या तो stop loss in the sense in the आपको कम से कम दो इसमें लेना है, क्या बोलता है, दो इसमें भाग में लेना है, दो भाग में या तो दो पार्ट में लेना है, काफ़ी ठीक रहेगा। तो जैसे कि आपको मैं बता दिया, स्टॉप लॉस आपको थ्री हंड्रेड एंड थर्टी रुपीज़ रखना है और करंट मार्केट प्राइस है four hundred and twelve rupees thirty पैसे। तो चार सौ पंद्रह रुपये से लेके तीन सौ तीस रुपये तक लीजिए। और आपको जो मैंने बॉक्स पैटर्न का पैटर्न का टारगेट बताया है, वो एक टारगेट इमीडिएट टारगेट आने वाला है। उसके पहले भी इसमें कुछ रेजिस्टेंस दिख रहे हैं Gujarat Alkali और केमिकल्स में, और मुझे ऐसा लग रहा है कि फटने वाला है स्टॉक, ठीक है, फटने वाला इन द सेंस. फिर से आप अगर ये लोगे मेरे बोलने के बाद तो फिर आप अपने देखते रहिए कि स्टॉक जब लेने के बाद आपको क्या कैसा करना है। तो आपको मैं इमीडिएट टारगेट, इमीडिएट रेजिस्टेंस बता दूँ, ये मेरा इमीडिएट रेजिस्टेंस है चार सौ पचास। ये इमीडिएट रेजिस्टेंस और इमीडिएट टारगेट यही है जो मैं आपको बताया था थोड़ी देर पहले, जो बॉक्स पैटर्न का है, ठीक है। ओवरऑल ये स्टॉक जिस किसी के पास पेशेंसली होल्ड करने लायक है तो तीन सौ तीस रुपये का स्टॉक बना के रखिए, काफ़ी अच्छा है स्टॉक। ये जो Gujarat Alkali और केमिकल्स का है आपको दिख रहा है मंथली है। जब भी ये ब्रेकआउट हुआ है मंथली, हमेशा ये कि आपको टाइम फ्रेम पता चल जाता है कि टाइम फ्रेम जैसे इसका मजबूत सपोर्ट और क्या होता है इसको स्ट्रॉन्ग सपोर्ट स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस कहाँ पे। तो आपको दिख रहा है यहाँ पे इसने ये ब्रेकआउट दिया था और रिटेस्ट करने का मौका नहीं मिला, गया है नीचे। बट एक बार फेलियर है यहाँ पे इसका 2007 में, बट जब ये दूसरी बार यहाँ पे ब्रेकआउट दिया उसने, कहाँ पे, एक मेरा एरो हिल गया, यहाँ पे जब ब्रेकआउट दिया 2016 में 287 के से लेके 935 रुपीज़ गया है। तो ये मंथली ब्रेकआउट है, काफ़ी अच्छा गया है। तो इसके बाद आपको ये बताना है कि आपको दिख रहा है यहाँ से ये स्टॉक ने रिवर्स किया है, कहाँ पे, जो प्रीवियस इसका जो सपोर्ट था 227 आपको दिख रहा है ये यहाँ पे है मंथली। आपको एक बियरिश के साथ एक बुलिश बोल सकते हैं ना, वो काफ़ी अच्छा कैंडल है जो रिवर्सल माना जा सकता है विथ इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल। तो ये आपके सामने है वीकली, ठीक है। तो जैसे कि मैं आपको अभी मंथली टाइम फ्रेम में लेके गया था, जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट था 227 पे फॉलो फॉलो अप कैंडल था मंथली, काफ़ी देर हो जाता है। अगर हम डेली वीकली में देखें तो हमको कुछ मिल जाएगा, पर मैं कोशिश किया है मेरे वीडियोस में बताने के लिए, फाइंड आउट बता जैसे बताने के लिए कि कहाँ से कैसा दिखता है, बट लोग ज़्यादा देखते नहीं है। मेरा दस मिनट का वीडियो दो डेढ़ दो मिनट ही देखते हैं, तो मैं ज़्यादा उसमें घुसूंगा नहीं। तो आपको जैसे मैंने टारगेट बताया वो, और जैसे कि मैं आपको वीडियो के स्टार्ट में बताता कि इसमें एक मेरा फेवरेट पैटर्न है, मैं आपको उसका काउंट भी बता देता हूँ, आपको समझ में आ गया। तो इसमें जैसे मैं आपको स्टार्ट में बताया था कि मेरा फेवरेट काउंट है, ये है आपके सामने वुल्फ काउंट है, ठीक है। तो जिस किसी को भी पता है मेरा वुल्फ में जो भी काम हो रहा है, काफ़ी सारे मैंने स्टॉक्स बताया है। अगर जो भी कोई Gujarat Alkali Chemicals रखेगा आपको, आप जिसके पास भी है, उसका एक immediate immediate in the sense आने वाले टाइम लग सकता है, टाइम का मेरा कोई आइडिया नहीं है, ठीक है। मेरा ये एक्सपेक्टेड टारगेट है। वो टारगेट सुनने के पहले मेरे को कुछ आपको बताना है कि रेजिस्टेंस क्या है। ये मेरा टारगेट है वुल्फ वेव का, ठीक है। तो बताने के पहले आपको एक इमीडिएट रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस बताना है। ये है आपके सामने वीकली टाइम फ्रेम। अगर मैं आपको काउंट बताऊँ यहाँ से तो फिर से जो भी कोई सीख रहा है उनके लिए, या तो जो भी कोई है।
तो मेरा काउंट यहाँ पे है, देखो ये यहाँ पे जो मैंने स्टार्ट किया है एक वन है, और यहाँ पे लेके जाऊँगा तो ये टॉप टू हो गया, ठीक है। फिर अगर मैं टॉप से वापस से बॉटम में आऊँगा तो ये मेरा थ्री हो गया, अगर मैं टॉप से फिर से जा मेरा तीन हो गया और ये हो गया मेरा फोर्थ हो गया, ठीक है। और यहाँ पे आपको ये होता है आपका पांचवा, जो नीचे से मतलब बोलते हैं ना एक सपोर्ट फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल जैसा कि मैं आपको स्टार्ट में बताया था वो, और उसके बाद यहाँ पे ट्रेड करने लगा ईपीए के अंदर। एक ईपीए बोले या तो कुछ अलग बोलते हैं, अभी मुझे एग्जैक्ट नाम याद नहीं आ रहा है क्योंकि मैं हमेशा टेलीबुक चैनल में जाता नहीं। यहाँ पे जब वो लाइन ट्रेड करता है, कहाँ पे आपको ये जो ट्रेंड लाइन के अंदर ट्रेड करता है, तभी आपको स्टॉक में एक बनता है ट्रेड, ठीक है। वो ट्रेड होने के बाद आपको दिख रहा है काफ़ी सारे बॉक्स में चला है 2020 मतलब एक साल का रेंज बाउंड है, एक साल के रेंज बाउंड में टूटा है। जिस किसी ने ये बॉक्स में देखा नहीं तो स्टार्टिंग में एक बार जाके देख लीजिए। और मैंने रिसेंटली यही बेस पे एक कॉल दिया, यह है आपके सामने Satin credit care network limited. अगर मेरे यूट्यूब चैनल पे जाओगे तो आपको मिल जाएगा, ये अभी रिसेंटली कॉल है, चल रहा है, ठीक है। तो जो भी कोई देखा रहेगा वो ठीक है, नहीं देखा रहेगा जिस किसी को इंटरेस्टेड हो एक बार जाके देख लेना सेटिन क्रेडिट केयर लिमिटेड के वीडियो, ठीक है। हम बात करेंगे फिर से Gujarat Alkali Chemicals लिमिटेड के बारे में। तो ये आपको जो टारगेट है फर्स्ट ऑफ ऑल जो वुल्फ वेव का टारगेट बनता है यहाँ पे, फिर से ये पकड़ के मत चलिए, 650 से लेके 700 रुपया बनता है। ये कब है आपको medium to longer term, longer term अभी कितना है क्या है वो बाद में देखेंगे कितना टाइम लगता है। तो आपको जो मैं बताया 650 से लेके 700 का टारगेट बनना है आपको एक टाइम के बाद, हम्म। और उसके पहले मैं आपको एक बॉक्स पैटर्न का जो मैंने स्टार्टिंग में टारगेट बताया था वो एक टारगेट है। अगर उसके बाद हम अभी फिर से रेजिस्टेंस देखने जाएंगे तो हमेशा याद रखना रेजिस्टेंस आपको इमीडिएट जो टॉप होता है वो रेजिस्टेंस पकड़ के चल सकते हो। ये आपको एक रेजिस्टेंस है 478, तो 450 से लेके 500 के बीच में है। और मैंने जो बॉक्स का टारगेट बताया था वो भी वो लगभग उतना ही है। अगर ये सब सक्सेसफुल होता है तो आपको भी एक यहाँ पे आता है 530, 530 से लेके 550 रुपीज़ के आसपास आता है आपको रेजिस्टेंस। अगर ये सब क्रॉस करता है तो वुल्फ वेव का जो टारगेट मैंने आपको स्टार्ट में स्टार्ट में मतलब ये वीडियो के जो बीच में बताया था वो टारगेट पॉसिबिलिटीज है, ठीक है। तो जो भी कोई स्टॉक बाय करेगा एक पेशेंस के साथ बाय करना, स्टॉक थोड़ा नीचे आता है या थोड़ा ऊपर जाता है तो आप पेशेंस से होल्ड रखिए। फिर से आपको निफ्टी और स्टॉक में दोनों एक साथ कंपेयर मत कीजिए, दोनों का अलग अलग चलता है तो अलग अलग ही रहने दीजिए, ठीक है। तो फिर से जिस किसी को वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। ये सब चीज़ के लिए टाइम लगता है, अगर आप सब्सक्राइब करोगे लाइक करोगे तो थोड़ा क्या बोलते हैं इसको अच्छा लगेगा, राइट। और मेरा डिस्क्लेमर है, डिस्क्लेमर एक बार ज़रूर देख लेना। और शायद मैंने आपको मेरा नया यूट्यूब चैनल बताया नहीं, ये मेरा नया यूट्यूब का चैनल है, तो एक बार लाइक और सब्सक्राइब कर सकते हो। Thank you.